हांगकांग और सिंगापुर में कुछ भारतीय मसाला ब्रांड को लेकर उठे सवालों के बीच All India Consumer Product Distributor Federation AICPDF ने डिस्ट्रीब्यूटरों से कहा है कि वे पैकेटबंद मसालों की अधिक स्टॉकिंग न करें। मसालों से जुड़ा विवाद उठने के बाद Food Safety and Standards Authority of India FSSAI मसालों के सैंपल लेकर जांच कर रहा है। एआईसीपीडीएफ ने एफएसएसआई के इस एक्शन को देखते हुए एडवाइजरी जारी की है। एआईसीपीडीएफ ने एडवाइजरी में कहा है, यह बात हमारे ध्यान में आई है कि कुछ मसाला ब्रांड में नुकसानदेह केमिकल हो सकते हैं, जिससे कैंसर का खतरा होता है। काफ़ी संभावना है कि ये ब्रांड एफएसएसआई के रडार पर आ जाएंगे और लोगों की सेहत की सुरक्षा के लिए जरूरी कदम उठाए जाएंगे। फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स डिस्ट्रीब्यूटरों के इस संगठन के नेशनल जनरल सेक्रेटरी जेके वैष्णव की ओर से जारी एडवाइजरी में कहा गया, इन उत्पादों की बिक्री पर बड़ा असर पड़ सकता है, इसलिए एआईसीपीडीएफ अनुरोध कर रहा है कि इन उत्पादों की बड़े पैमाने पर स्टॉकिंग करने में सतर्कता बरते। अगर इस ब्रांड पर प्रतिबंध लगाए गए तो हेवी स्टॉकिंग में लगा आपका निवेश डूब सकता है। हमारी सलाह यह है कि जब तक अथॉरिटी से क्लियरेंस नहीं मिल जाती तब तक इन उत्पादों की स्टॉकिंग सीमित रखें। सिंगापुर और हांगकांग ने कथित तौर पर कीटनाशक एथिलीन ऑक्साइड ईटीओ की मात्रा तय सीमा से अधिक होने का हवाला देकर एवरेस्ट के फिश करी मसाला के अलावा एमडीएच के मद्रास करी पाउडर, सांभर मसाला पाउडर और करी पाउडर पर रोक लगा दी थी। Intelligence Agency for Research on Cancer के मुताबिक ईटीओ से कैंसर होने का खतरा होता है। एवरेस्ट और एमडीएच ने कहा है कि उनके उत्पादों की क्वांटिटी बिल्कुल ठीक है। यह विवाद उठने के बाद पिछले महीने एफएसएसआई ने देश में मसालों के सैंपल लेकर उनकी जांच शुरू कर दी थी।